Hello and welcome friends, Microsoft Excel सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वाकत करता हूँ और आज की ये वीडियो Microsoft Excel की Microsoft Excel में खास क्या है क्या सिखेंगे हम आए आपको बताता हूँ देखिए यहाँ पर date लिखी हुई है date देख सकते हैं आपको दिखाई भी पढ़ रहा है कि यहाँ पर date लिखी हुई है हम करना क्या चाहते हैं देखिए यह जो date है इस से यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ तीन लिखा हूँ है थ्री लिखा हूँ है यहाँ 7 लिखा हूँ है यहाँ 1 इनमें हम months को add करना चाहते है so हमारे पास क्या ऐसा कोई formula है जिसकी मदद से हम यह कर सकते है आईए यही समझते है तो एक formula हमारे पास है is equal to का निशान लगाता हूँ यहाँ पर लिखता हूँ e date तो यहाँ पर जैसे ही e date लगाएंगे तो यह आगया e date अब हमें इस date को कर लेना है select कॉमा देना है कॉमा देने के बाद आपको क्या करना है यह month को कर लेना है select कर लिया bracket को कर यह close देखिए 3 July है 3 महीना आगे जाएगा August, September, October आना चाहिए तो यहाँ पर enterprise करता हूँ 3 October 2020 वाउ यह देख सकते हैं यहाँ पर सबका उसी के हिसाब से जैसे इसमें 7 month add किया गया है तो यहाँ पर 4 मार्च आ जा रहा है ठीक है क्या होगा अगर मैं minus 1 कर दूँ यहाँ पर देखिए यह minus 1 कर दिया तो यह January है तो यह पीछे चला जाएगा ना देखिए यहाँ पर आगया यह 5 December 2019 ठीक है इसी तरह से यहाँ पर देखिए यह 6 है ना तो यहाँ पर अगर minus 6 कर दूँगा तो यह 6 माईने पीछे चला जाएगा तो यह देखिए 7 January की डेटा आ गई तो कमाल का formula है की नहीं अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगए तो इसे share करें Thank you for watching this video